इन दिनों मौसम थोड़ा आरामदायक है। उत्तर प्रदेश से लेकर मध्य प्रदेश तक और महाराष्ट्र समेत कई राज्यों में मौसम की मार भी है। अट्ठाईस जुलाई से बारिश का नया दौर शुरू होता दिख रहा है। भारत मौसम विभाग यानी I am D की भविष्यवाणी इसी तरीके के संकेत दे रही है। मौसम विभाग का कहना है मानसून ट्रफ सक्रिय है और अपनी तय जगह से दक्षिण की ओर मौजूद है। संभावनाएं जताई जा रही हैं कि अगले दो दिनों में उत्तर की ओर ट्रफ शिफ्ट हो सकता है। तो ये भी जान लीजिए कि मौसम कैसा रहने वाला है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को कहा है कि उत्तराखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश, ओडिशा और भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में अट्ठाईस जुलाई से एक अगस्त तक भारी बारिश के आसार हैं। वहीं हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, पश्चिम उत्तर प्रदेश, मध्य भारत, कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र के घाट इलाकों, उप हिमालयी पश्चिम बंगाल, सिक्किम, झारखंड में उनतीस जुलाई तक भारी बारिश की संभावनाएं हैं। इसके साथ ही झारखंड में उनतीस जुलाई से एक अगस्त और बिहार में तीस जुलाई से एक अगस्त के बीच बहुत भारी बारिश हो सकती है। संभावनाएं जताई जा रही हैं कि दिल्ली में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। लगातार दो दिनों में हुई ये बारिश दिल्ली वासियों के लिए उमस से राहत लेकर आई है। देश भर में कई राज्यों में इस समय बादल फटने, बाढ़ और भारी बारिश की वजह से तबाही मची हुई है। कुछ इलाकों में बारिश की वजह से लोगों को घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। बारिश के कारण सड़कें तालाब में तब्दील हो गई हैं। इतना ही नहीं, अभी तक कई घर, गाड़ियां और लोग सैलाब में बह गए हैं। नोएडा के हिंडन रिवर में भी पानी बहुत ज्यादा बढ़ गया है, जिस वजह से स्थितियां तस्वीरों में साफ दिख रही हैं, जहां गाड़ियां आधे से ज्यादा तक डूबी हुई हैं। I am D ने मुंबई शहर के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। ठाणे और पालघर जिलों में I am D ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने उत्तराखंड में इकतीस जुलाई तक के लिए भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उनतीस जुलाई को बारिश होने की संभावना है। इकतीस जुलाई तक और राजस्थान में भी बारिश होने की संभावना है। I am D ने कहा है अट्ठाईस जुलाई को छत्तीसगढ़ में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। इधर मौसम विभाग के मुताबिक उत्तराखंड के लिए अट्ठाईस से इकतीस जुलाई तक भारी बारिश का येलो अलर्ट है। अगले कुछ दिनों तक प्रदेश के कई इलाकों में बिजली चमकने के भी आसार हैं। Video desk, Amar Ujala dot com.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।